Hello everyone, welcome to our channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और वो है एक flowering प्लांट का एम्ब्रियो सैक, जिसका स्ट्रक्चर कई बार पूछ देता है। तो ये इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर है, जिसमें आप देख रहे हो सबसे ऊपर में ये है चैलेजा, इस पार्ट को हम कहते हैं चैलेजा, और इसके नीचे अगर देखोगे तो यहाँ पे ये छोटा सा ये पूरा का पूरा एक एम्ब्रियो है, और ये पूरा एम्ब्रियो सैक हम इसे कहते हैं, और इसका न्यूक्लियस यहाँ पे प्रेजेंट है, और नीचे में प्रेजेंट है ये वाला जो पोर है इसे हम कहते हैं माइक्रोपाइल, और ये यहीं पे एक छोटा सा स्कैर होता है इस तरह का जिसे हम हाइलम कहते हैं। ये वाला जो पार्ट है बड़ा वाला इसे फनिकल कहते हैं, और इसका सबसे नीचे वाला ये पार्ट प्लेसेंटा कहलाता है। और इस हाइलम के ऊपर वाला जो पार्ट होता है उसे हम कहते हैं इनर इंटेगुमेंट, और इसके बाहर वाला जो पार्ट होता है उसे हम कहते हैं आउटर इंटेगुमेंट। अंदर में अगर देखोगे ये वाला तो ये बिल्कुल इस तरह का पार्ट होता है। नीचे में देखोगे तो तीन यहाँ पे सेल, तीन यहाँ पे सेल, और बीच में एक सेल प्रेजेंट होता है। इसीलिए हम इस एम्ब्रियो सैक को कहते हैं seven celled and eight nucleate. तीन ऊपर न्यूक्लियस, तीन नीचे न्यूक्लियस और दो सेंटर पे होता है, इसीलिए इसको, इसको कहते हैं seven celled eight nucleate embryo sac. और ये इसका कंप्लीट स्ट्रक्चर है। इसमें जो बीच में प्रेजेंट होता है उसे कहते हैं सेकेंडरी न्यूक्लियस, जो ऊपर वाला होता है उसे कहते हैं एंटीपोडल्स, और जो नीचे प्रेजेंट होता है उसे हम कहते हैं एग्स। तो ये एक कंप्लीट स्ट्रक्चर था, आपने देखा एम्ब्रियो सैक का। कई बार एग्जाम में पूछ देता है, तो इसलिए ध्यान रखिएगा इसको। Thank you for coming and watching our videos. ऐसे ही बने रहिए हमारे चैनल से, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक बटन को प्रेस करें और बेल आइकन को भी, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you for coming and watching.